हेलो दोस्तों, तो आज हम जानेंगे स्टोरी बनाना कि हम स्टोरी किस तरीके से बनाते हैं। दोस्तों हम आपके लिए वही स्टोरियाँ बनवाएंगे जो टेंथ क्लास के बोर्ड एग्जाम में पूछी गई हैं। दोस्तों आज जो स्टोरी हम आपके लिए बनवाने वाले हैं ये स्टोरी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये स्टोरी भी कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछी गई है और इस साल इसके आने की उम्मीद है। तो हम आपके लिए इसे बताएंगे कि इस स्टोरी को हम किस तरीके से बनाएंगे। दोस्तों हमने इस पूरी स्टोरी को छोटे-छोटे सेंटेंसों में तोड़ लिया है जिससे कि आप इसे आसानी से समझ सकें। तो चलिए दोस्तों स्टोरी बनाना हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम, हमारी स्टोरी शुरू होती है ईश्वर चंद्र विद्यासागर एक योग्य अध्यापक थे। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले तो आपको सब्जेक्ट को लगाना है। तो सब्जेक्ट क्या है दोस्तों हमारा? ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो हम यहाँ पर ईश्वर चंद्र विद्यासागर की इंग्लिश लगा लेंगे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो हमारा सब्जेक्ट लग गया ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अब ये दोस्तों हमारा सिंपल सेंटेंस है क्योंकि इसमें कोई एक्शन नहीं हो रही है और हमने आपको बताया है जिन वाक्यों में एक्शन नहीं होती है हम उन्हें क्या कहते हैं, सिंपल सेंटेंस कहते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर लगा देंगे वॉज। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर, वॉज माने थे, एन माने एक, एबल माने योग्य और टीचर माने अध्यापक। तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बन के तैयार हो गया, Ishwar Chandra Vidyasagar was an able teacher. Ishwar Chandra Vidyasagar एक योग्य अध्यापक थे। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला सेंटेंस है, कई विद्यार्थी उनके पास पढ़ने आते थे। तो दोस्तों यहाँ पर कौन पढ़ने आते थे? कई विद्यार्थी। तो ये क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया। तो कई की लगा लीजिए सबसे पहले सेवरल। तो सेवरल स्टूडेंट्स, सेवरल स्टूडेंट्स माने कई विद्यार्थी, केम माने आते थे, क्योंकि दोस्तों ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। जिन वाक्यों के अंत में ता था, ती थी, ते थे आते हैं वो हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहलाता है। और पास्ट इंडेफिनिट टेंस के वाक्यों में मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाते हैं। तो आने की सेकंड फॉर्म क्या होती है? केम होती है। केम माने आते थे। अब दोस्तों पीछे से लगाते चलिए, क्यों आते थे? पढ़ने आते थे। टू लर्न माने पढ़ने आते थे। अब कहाँ आते थे दोस्तों? उनके पास। तो फ्रॉम हिम माने उनके पास। तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बन गया, सेवरल स्टूडेंट्स केम माने आते थे, टू लर्न माने पढ़ने, फ्रॉम हिम माने उनके पास। कई विद्यार्थी उनके पास पढ़ने आते थे। अगला सेंटेंस है दोस्तों हमारा, एक वृद्ध पुरुष भी उनके पास पढ़ने आया। तो दोस्तों कौन आया? एक वृद्ध पुरुष। तो हमारा सब्जेक्ट मिल गया ये एक वृद्ध पुरुष, पूरा का पूरा यहाँ तक का ये हमारा सब्जेक्ट है। तो एन ओल्ड मैन माने एक वृद्ध पुरुष, आल्सो माने भी, केम माने आया, टू हिम माने उनके पास, टू लर्न माने पढ़ने। तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बन गया, an old man also came to him, एक वृद्ध पुरुष भी उनके पास आया, टू लर्न माने पढ़ने। उसके बाद दोस्तों हमारा अगला सेंटेंस है, विद्यासागर ने उसे पढ़ाने का वचन दिया। अब वचन किसने दिया दोस्तों? विद्यासागर ने। तो हमारा सब्जेक्ट हो गया कौन? विद्यासागर। तो विद्यासागर माने विद्यासागर। अब ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस है दोस्तों, जिन वाक्यों के अंत में आई ए की ध्वनि आती है वो भी हमारे पास्ट इंडेफिनिट टेंस कहलाते हैं। तो वचन दिया, तो वचन देने की क्या होती है दोस्तों? प्रॉमिस। प्रॉमिस्ड माने वचन दिया, सेकंड फॉर्म लग गई दोस्तों। टू टीच माने पढ़ाने का, किसका वचन दिया दोस्तों? पढ़ाने का वचन दिया। हिम माने उन्हें, उन्हें पढ़ाने का वचन दिया। और उसका दोस्तों आपको यहाँ पे छोटा सा कॉमा लगाना है। फिर ये हमारा जो सेंटेंस है वो जुड़ा है किंतु से। तो दोस्तों किंतु बूढ़े को व्याकरण कठिन लगता था। तो दोस्तों यहाँ पे किंतु की मीनिंग लगाओगे बट, बट माने किंतु। The old man found grammar difficult. तो दोस्तों हमारा ये सेंटेंस बन गया, बट माने लेकिन, किंतु, परंतु, तीन अर्थ होते हैं इसके, लेकिन, किंतु, परंतु। तो हमने यहाँ पे किंतु के अर्थ में बट का यूज किया है। The old man found grammar difficult, लेकिन क्या हुआ, बूढ़े को ग्रामर कठिन लगता था। उसके बाद दोस्तों आगे लिखा हुआ है, विद्यासागर ने ऐसे विद्यार्थियों की सुविधा के लिए व्याकरण की एक पुस्तक लिखी। तो पुस्तक किसने लिखी दोस्तों? विद्यासागर ने। तो आप यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट को लगाइए विद्या सागर। अब ये लिखी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है दोस्तों, तो राइट की सेकंड फॉर्म क्या होती है? रॉट। रॉट माने लिखी, ए माने एक, बुक माने किताब, ऑफ ग्रामर माने ग्रामर की, फॉर माने के लिए, द बेनिफिट माने सुविधा के लिए, बेनिफिट ऑफ सच स्टूडेंट्स माने ऐसे विद्यार्थियों की, ऐसे विद्यार्थियों की सुविधा के लिए क्या किया विद्यासागर ने एक व्याकरण की बुक लिखी, किताब लिखी। उसके बाद दोस्तों आगे दिया गया है यह पुस्तक समस्त भारत में पढ़ाई जाती है। तो दोस्तों क्या पढ़ाई जाती है? यह पुस्तक। तो दिस बुक माने यह पुस्तक, सब्जेक्ट लग गया। अब ये हमारा कौन सा सेंटेंस है दोस्तों? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। तो पढ़ाई जाती है, पढ़ाने की क्या होती है दोस्तों? टीच। तो टीच की T E A C H, teach लग गया। अब इसमें हम एस या ई एस जोड़ेंगे तो हम इसमें लगा देंगे ई एस, क्योंकि हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है दोस्तों। तो दिस बुक टीचेस माने पढ़ाई जाती है, इन माने में, थ्रू आउट इंडिया माने पूरे भारत में। तो यह जो किताब है दोस्तों ये पूरे भारत में पढ़ाई जाती है। तो दोस्तों ये हमारी पूरी स्टोरी बनके तैयार हो गई है, अब आप इसे देख सकते हो। तो दोस्तों आप इसे किसी कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और समझ तो गए ही होंगे आपके किस तरीके से हमने इस स्टोरी को बनाया है। तो दोस्तों एक एक सेंटेंस को आप नोट कर लीजिएगा जिससे कि आप इसे रिवाइज कर सकें। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो दोस्तों।